दोस्तों आज इस Video में मैं आपसे बात करूंगा आप कैसे google nest mini को एज ए bluetooth speaker इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पे जो google nest mini है वो Bluetooth के साथ कनेक्टेड है मेरा फ़ोन के साथ। तो मैं फ़ोन से कुछ भी प्ले करूँगा तो ये google nest mini में प्ले होगा। तो आप देख लीजिए सबसे पहले, और यहाँ से पॉज कर रहा हूँ तो ये पॉज हो जा रहा है। तो ये Bluetooth के साथ मेरा कनेक्टेड है। तो आप कैसे google nest mini को एज ए bluetooth speaker अपना फ़ोन के साथ कनेक्ट करेंगे और उसको as a Bluetooth speaker use करेंगे, उसका मैं तीन मेथड बताऊंगा। उस तीन मेथड के यूज़ करके आप इस google nest mini को एज ए bluetooth speaker इस्तेमाल कर सकते हैं और फ़ोन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आपने देखा कि google nest mini मेरा फ़ोन के साथ Bluetooth में कनेक्टेड है, तो इसको मैं पहले डिसकनेक्ट कर देता हूँ, अनपेयर कर दिया। और उसके बाद आपको जो गूगल होम एप्लीकेशन है उस होम एप्लीकेशन के अंदर जाना है। ये फर्स्ट मेथड हमारा है। फर्स्ट मेथड में आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो सेटिंग का आइकन है इसके ऊपर आप टैप करेंगे। और इससे पहले भी मैं Google Nest Mini as a Bluetooth speaker आप कैसे इस्तेमाल करेंगे उसका एक वीडियो बनाया था। तो उस टाइम का ये जो ऐप है इस ऐप का इंटरफेस कुछ अलग था। तो आप अगर पुराना वीडियो देख के इसको करने जाएंगे तो थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये न्यू वीडियो है, इसको देख के आप google nest mini को Bluetooth के साथ कनेक्ट कीजिए। तो आपको सेटिंग के ऊपर टैप करना है और टैप करने के बाद आपको यहाँ पे बेडरूम स्पीकर जो है, जो भी स्पीकर का नाम आपने रखा है उसको आपको टैप करना है। और टैप करने के बाद आपको डिवाइस फीचर्स के अंदर ऑडियो का सेक्शन दिख रहा है, तो ऑडियो के ऊपर आप टैप करेंगे। और टैप करने के बाद आपको यहाँ पे पेयर्ड ब्लूटूथ डिवाइस यहाँ पे दिख रहा है, इसको आपको टैप करना है। और टैप करने के बाद एनेबल पेयरिंग मोड, इसके ऊपर आपको टैप करना है। तो टैप करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लाइट ब्लिंकिंग हो रहा है। तो आपका जो bluetooth speaker है यानी कि google nest mini speaker है वो ब्लूटूथ पेयरिंग मोड के अंदर आ गया। तो आप ब्लूटूथ के अंदर जाके इसको सर्च करेंगे तो आपको सबसे नीचे बेडरूम स्पीकर नाम का जो स्पीकर है वो आपको दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पे इसको टैप करना है और टैप करने के बाद आप ब्लूटूथ के साथ इसको कनेक्ट कर पाएंगे। पेयर के ऊपर टैप करेंगे तो आपका ये स्पीकर कनेक्ट हो गया। और सेकंड मेथड बताने से पहले मैं इसको पहले अनपेयर कर लेता हूँ। तो अनपेयर कर लेते हैं। और सेकंड मेथड जो है वो गूगल होम एप्लीकेशन के अंदर ही है। तो आपको गूगल होम एप्लीकेशन के अंदर जाना है। आपको यहाँ पे बेडरूम स्पीकर जो दिख रहा है, आपका स्पीकर का जो भी नाम है, आप यहाँ पे टैप कीजिए। और टैप करने के बाद आपको यहाँ पे ये जो गियर आइकन दिख रहा है, सेटिंग का आइकन, तो इसके ऊपर आपको टैप करना है। और टैप करने के बाद वही सारा ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो ऑडियो के अंदर जाएंगे और यहाँ पे पेयर्ड ब्लूटूथ डिवाइस, इसके ऊपर टैप करके एनेबल पेयरिंग मोड, इसके ऊपर आप टैप करेंगे तो आपका यहाँ पे पेयरिंग मोड आ जाएगा। तो आप उसके बाद ब्लूटूथ के साथ इसको पेयर कर सकते हैं बहुत ही ईजीली। तो ये देख सकते हैं कि आपका जो google nest mini है वो Bluetooth के साथ पेयर हो गया। थर्ड जो मेथड है, आप वॉइस कमांड देके अपना google nest mini speaker को ब्लूटूथ पेयरिंग मोड में ला सकते हैं। तो उसको कैसे करना है, आपको बस ये बोलना है गूगल ब्लूटूथ पेयरिंग मोड।
Sure. To connect, open Bluetooth settings and look for the device called Bedroom Speaker.
तो आपको जब ये रिप्लाई आएगा तो उसके बाद आपको Bluetooth के अंदर चले जाना है और आपको यहाँ पे बेडरूम स्पीकर दिखाई देगा, आपका स्पीकर का जो भी नेम है वो दिखाई देगा। तो उसके ऊपर आप टैप करेंगे और पेयर के ऊपर टैप करेंगे तो आपका जो डिवाइस है, आपका जो Google Nest Mini है वो Bluetooth के साथ पेयर हो जाएगा अपना फ़ोन के साथ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पे कनेक्टेड हो गया। Google next track, Google previous track. ऐसे आप कमेंट देके वायरलेसली इस bluetooth speaker को कंट्रोल भी कर सकते हैं अपना फ़ोन के साथ। तो आपका फ़ोन में जो भी सॉन्ग्स है या फिर पॉडकास्ट है जो भी है, आप ऐसे इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो यही तीन मेथड से आप Google Nest Mini को एज ए bluetooth speaker अपना फ़ोन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइए और आपके मन में अगर कोई सवाल सुझाव क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।